नमस्कार दोस्तों, मैं आया हूँ कैलाश जी के खेत में और ये देखिए ज़बरदस्त तरीके का एक प्लांट लगाया हुआ है और प्लांट के नीचे मैं बैठा हुआ हूँ। ये है लौकी का प्लांट और ये देखिए ज़बरदस्त तरीके से झामा की खेती, नीचे नीचे से इसके पत्ते सूख चुके हैं, लेकिन ऊपर काफ़ी अच्छी लौकी। और ये देख सकते हैं बच्चे लौकी तोड़कर इकट्ठा कर रखे हैं। ये देखिए, ये है कैलाश जी किसान। कैलाश जी, कितना क्या बेनिफिट है इस खेती में?
अरे सर अभी तो इसके में क्या है थोड़ा सा रोग आ गया है नहीं तो खेती में बेनिफिट तो अच्छा है।
अच्छा अच्छा है,
अभी मार्केट चल रहा है तीस रुपये किलो।
तीस रुपए किलो मार्केट है। तीस रुपए किलो तो काफी अच्छा है मार्केट।
हाँ। मार्केट है पर अभी इससे में पैदावार इतनी नहीं आ रही अब की बार जो है मौसम जो बार बार लगातार बरसात होने के चक्कर में है थोड़ा सा रोग आ गया है इसमें। गलन गलन आ गई थी इस वजह से जो है इनमें थोड़ा सुखाव आ गया पौधे गल करके जो ख़त्म होने लग गए इस वजह से ये दिख रहे होंगे आपको।
अच्छा, या बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो रोग आप ही की फसल में आया है या सभी फसल में?
नहीं सभी के में कई लोगों के तो पूरा नष्ट हो गया है।
ये जो भी जानकार मेरे वीडियो को देख रहे हैं, थोड़ा सा गाइड करें कि इसके ऊपर कौन सी दवा का छिड़काव किया जाए। ये मैं नीचे से झामे के अंदर जो सूखी हुई पत्तियां हैं, जो पुरानी पत्तियां हो जाती है, उनका वीडियो है। अब मैं आपको ऊपर से दिखाता हूं कि किस प्रकार से देखो किसान भाई इसको धोता है और फिर ढंग से यहाँ पर सुखाता है और फिर इसका अच्छे से भराव करता है। और भर ये देख सकते हैं दोस्तों, ऊपर का झामा अभी काफ़ी हरा सगन है और काफ़ी अच्छी पैदावार दे रहा है। इसमें से अभी लौकी तोड़ ली गई है, जो कि मैंने आपको अभी बताया था। ये देखिए काफ़ी अच्छे फूल भी लग रहे हैं और लौकी के छोटे-छोटे फल भी लग रहे हैं। इस प्रकार की लौकी की पैदावार में काफ़ी मुनाफा होता है, तोड़ने में भी काफ़ी सहूलियत रहती है। नीचे से लटकी हुई लौकी को आराम से आसानी से तोड़ा जा सकता है, ढूंढने की ज़रूरत नहीं होती है। बाकी नीचे जो बेल इसकी फैली हुई होती है उसमें तोड़ने में काफ़ी परेशानी आती है। और आज हम इस फसल का निरीक्षण करने के लिए यहाँ आए गए हैं। ये देख सकते हैं कि यहाँ लौकी लग रही है। ये देखिए, ये छोटे लौकी के देखिए छोटी लौकी भी लग रही है और काफ़ी बड़ी संख्या में ये देखिए छोटी लौकी, ये देख सकते हैं। अच्छी क्या सॉफ्ट है, बहुत अच्छी पैदावार है और काफ़ी मुनाफे वाली खेती भी है दोस्तों। तो इस प्रकार की खेती ज़रूर करें।
इस प्रकार की खेती ज़रूर करें ताकि काफ़ी मुनाफा लिया जा सके। और अब मैं आपको ले चलता हूँ इसके नीचे। यहाँ देख सकते हो, नीचे झाड़ काफ़ी विशाल क्षेत्रफल में ये फैला हुआ खेती का प्लांट, जो कि लौकी, ये देख सकते हैं, अच्छी सी बहुत बढ़िया वाली क्वालिटी की लौकी है। देख सकते हैं आप, मैं इसको नज़दीक से दिखा रहा हूँ। ये देख सकते हैं, ये देख सकते हैं, फल ऑटोमेटिक वज़न होने के बाद नीचे लटक जाते हैं, ये देख सकते हैं। तो काफ़ी अच्छी पैदावार है लौकी में, और आप इस प्रकार की खेती ले सकते हैं। यहाँ देखिए, ये काफ़ी अच्छी पैदावार। इधर देखो ये।